Hello दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं अभिषेक। Welcome to shortcut information. हमारे आसपास कई ऐसी चीज होती है जो दिखने में तो सिंपल लगती है, बट उसके पीछे का कारण बहुत अजीब होता है। ऐसा ही एक चीज है blade, जिसका हम shaving वगैरह में यूज करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि blade के बीच में जो Design बने होते हैं वह सब ब्लेडों में एक जैसे ही क्यों होते हैं, चाहे जिस भी कंपनी का क्यों ना खरीदे। इस Design के पीछे की कहानी यह है कि 1901 में जब जिलेट ने William nickerson के मदद से पहली बार blade बनाया था, उस टाइम उसने blade को ऐसे Design किया था कि वह उस टाइम के razor में ठीक से फिट हो जाए। उस टाइम जिलेट के अलावा कोई भी blade नहीं बनाता था। लेकिन कुछ साल बाद जब blade का मार्केट फैला तो और कई कंपनियां blade को बनाने लगी, पर shaving razor का निर्माण अभी भी सिर्फ जिलेट ही करता था। इसीलिए ज्यादातर कंपनियां जिलेट के razor के मुताबिक ही blade को Design करती थी और ऐसे ही यह Design shaving blade की पहचान बन गई और आज तक इसका Design चेंज नहीं हुआ है। तो ऐसे और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।